Today we are going to attend a new topic with new chapter, organism and population. जीव और समष्टियां। आप हिंदी में क्या बोलोगे इसको? जीव और समष्टियां। तो देखो, बात यहीं से स्टार्ट कर देते हैं कि भाई जीव और समष्टियां क्या है। आप इसको बोलोगे जीव और इसको बोलोगे समष्टियां। समष्टियां का मतलब एक संख्या, एक पॉपुलेशन, एक संख्या की हम बात कर रहे हैं। तो इस चैप्टर के अंदर हम किन किन चीजों के बारे में पढ़ेंगे, इसको हम तीन पार्ट में लेकर चलते हैं और तीन पार्ट में इसकी बातें करेंगे। जैसे पार्ट फर्स्ट में हम पढ़ रहे हैं एबायोटिक फैक्टर। भाई आपके एबायोटिक फैक्टर कौन से हैं, यानी अजैविक कारक कौन से हैं आपके, कौन से अजैविक कारक। तो अजैविक कारक आप जानते हो, इस चैप्टर में हम जिनकी बात करेंगे वो है वाटर, सनलाइट, टेम्परेचर, मृदा। ठीक है, वाटर है, सनलाइट है, टेम्परेचर है और सॉइल है। चार हम अजैविक फैक्टर की, अजैविक कारकों की बात करेंगे। फिर हम बात करते हैं पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स एंड ग्रोथ। आगे के हिस्से में हम ये बात करेंगे कि पॉपुलेशन के गुण क्या हैं, एक पॉपुलेशन के क्या गुण होने चाहिए और पॉपुलेशन जो है वो ग्रोथ कैसे करती है, आगे हम ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि पॉपुलेशन का इस बाहरी वातावरण के साथ क्या इंटरेक्शन है। इंटरेक्शन यानी क्या उसकी अन्योन्य क्रिया है, इसको आप बोलते हो अन्योन्य क्रिया। इंटरेक्शन को क्या बोलते हो आप? अन्योन्य क्रिया। एक दूसरे पर आश्रित जो क्रिया होती है उसको हम अन्योन्य क्रिया कहते हैं। एक दूसरे पर आश्रित जो क्रिया, लेकिन कुछ क्रियाएं ऐसी होती है कि हम उन पे ही डिपेंड रहते हैं। ठीक है, इंटरेक्शन हो गया। तो इस चैप्टर में हम इन चीजों की बात करेंगे। क्लियर बात समझ में आई? फर्स्ट स्लाइड हम देखते हैं कि इकोलॉजी की अगर हम बात करें तो इकोलॉजी क्या है, एक्चुअल में हम इकोलॉजी को किस प्रकार से समझेंगे। तो इकोलॉजी वर्ड जहां पे भी आता है तो देखो जहां लॉजी वर्ड जुड़ा है, लॉजी वर्ड जहां जुड़ा है उसका मतलब एक ही मतलब आता है, स्टडी, अध्ययन। क्या मतलब आता है? स्टडी या अध्ययन। अब इकोलॉजी में हम किस चीज का अध्ययन करें? हम इकोलॉजी के अंदर अध्ययन करते हैं जीवों का। किसका अध्ययन करते हैं? जीवों का। ठीक है, लेकिन जीवों के साथ क्या हम उन चीजों का भी अध्ययन कर सकते हैं जो जीवों के साथ अन्योन्य क्रिया कर रही है? कर सकते हैं क्या? बिल्कुल सर, कर सकते हैं। क्यों? अगर आप एक चीज को पढ़ने जा रहे हो तो उस पर कोई दूसरी चीज क्या इफेक्ट डाल रही है, आप उसको भी पढ़ लो साथ में, दोनों चीजों का अध्ययन हो जाएगा। ठीक है, तो हम यहां पर क्या अध्ययन करते हैं? जीव का जीव के साथ क्या कम्युनिकेशन है, क्या इंटरेक्शन है, जी एक जीव का दूसरे जीव के साथ क्या इंटरेक्शन है, और एक जीव का दूसरे जीव के साथ क्या इंटरेक्शन है, और जीवों का अपने फिजिकल इन्वायरमेंट के साथ क्या इंटरेक्शन है। समझ में आ रही है बात भाई? एक जीव का दूसरे जीव के साथ क्या इंटरेक्शन है और जीवों का फिजिकल इन्वायरमेंट पर क्या इंटरेक्शन है। जैसे राइजोबियम का जो प्लांट है उनके साथ क्या इंटरेक्शन है। राइजोबियम जो रूट नोडल्स बना के रहता है ना प्लांट में, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर, करता है, तो उसके साथ क्या इंटरेक्शन है? इंटरेक्शन है ना, क्या इंटरेक्शन है भाई? राइजोबियम उसको नाइट्रोजन अवेलेबल करवाता है, वो उसको पोषण दे देता है। अब इन दोनों का अपने बाहरी वातावरण में, वायुमंडल में दोनों का क्या इंटरेक्शन है, वो दोनों कैसे रह पा रहे हैं। तो जीव का जीव के साथ इंटरेक्शन तथा जीवों का इनके भौतिक पर्यावरण के साथ इंटरेक्शन के अध्ययन को ही इकोलॉजी कहा जाता है। के अध्ययन को ही क्या कहा जाता है? इकोलॉजी। ठीक है, इकोलॉजी का मीन्स क्या हुआ? Study of organism to organism interaction between organism to organism and organism between physical environment interaction, इन सब की स्टडी को आप क्या कहते हो? इकोलॉजी। तो इकोलॉजी की सीधी सी परिभाषा हुई, क्या परिभाषा हुई कि जीवों का जीवों के विभिन्न प्रकार का विभिन्न प्रकार के जीवों का आपस में क्या अन्योन्य क्रिया है तथा जीवों की बाह्य वातावरण के साथ क्या अन्योन्य क्रिया है, इस चीज का अध्ययन करना ही इकोलॉजी कहलाता है। बात समझ में आई? समझ में आई? क्लियर? कि जीव का जीव के साथ क्या इंटरेक्शन है तथा जीवों का बाह्य वातावरण के साथ क्या इंटरेक्शन है, इन सब की स्टडी इकोलॉजी। समझ में आ गई बात? क्लियर? आगे चलते हैं। यहां पर हमने पहले यह बात करनी है कि इकोलॉजी को हम जब पढ़ने जा रहे हैं तो इसका ऑर्गेनाइजेशन लेवल क्या है, इसका संगठन स्तर क्या है, इसका संगठन स्तर क्या है, किसकी बात करने जा रहे हैं? इसके संगठन स्तर की। ठीक है, अगला जो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जो अपना पॉइंट है वो यही है कि जो इकोलॉजी है उसका संगठन स्तर बताइए। तो संगठन स्तर जो इसका होता है वो चार लेवल पर होता है भाई। नंबर एक ऑर्गेनिज्म, नंबर दो पॉपुलेशन, नंबर तीन कम्युनिटी, नंबर चार बायो, नंबर चार बायो। ठीक है, आप यहां पर एक बात और जोड़ सकते हो इसके आगे, क्या? इकोसिस्टम। और इसके आगे एक बात और जोड़ सकते हो, बायोस्फीयर, लेकिन मेजर आपके कौन से रहेंगे? Population, organism, population, community, biome, ये चार। अब आप इनको हिंदी में बता रहा हूं, देखो ऑर्गेनिज्म यानी होता है जीव, क्या होता है जी। पॉपुलेशन यानी अब वैसे तो संख्या होती है, लेकिन आप यहाँ पर ये Biology का टर्म्स यूज करोगे समष्टि, यानी समष्टियां। समष्टि तो एक वापस से जीव हो गया, समष्टि है। कम्युनिटी को आप बोलोगे समुदाय, क्या बोलोगे इसको? आप बोलोगे पारितंत्र। क्लियर बात? बायोम को आप बोलते हो जीवोम और बायोस्फीयर को आप बोलते हो जैवमंडल। तो ये सारी चीजें एक दूसरे से मिलकर बनी हुई हैं, ठीक है। तो वापस हम शुरुआत करते हैं इसी बात की कि जो इकोलॉजी है वो चार संगठन स्तर से मिलकर बनी है, organism, population, community and biome. लेकिन आप इनको और इनका लेवल बढ़ा के इनको समझने के लिए दो और आप इसमें ऐड कर रहे हो, कौन से? इकोसिस्टम और बायोस्फीयर, ठीक। चलो आगे हम बात करते हैं, यहीं से, यहीं से बात करते हैं। देखो ऑर्गेनिज्म क्या है, तो Biology का कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं है जिसने Biology ली और वो ऑर्गेनिज्म के बारे में नहीं बता सकी। भाई Biology का मतलब ही ऑर्गेनिज्म है। जीव क्या है? जो जीवित है वो जीव है, जिसके अंदर श्वसन क्रिया चल रही है, रेस्पिरेशन वगैरह, एक्सक्रीशन वगैरह सब कुछ चल रहा है, उसकी कोशिकाएं जीवित है तो वो जीवित है। तो जीवोम ऑर्गेनिज्म की तो आप कभी भी परिभाषा बता सकते हो, यानी इकोलॉजी के ऑर्गेनिज्म से आप क्या समझते हो, डैश करके लिखोगे, इसके अंदर सजीवों का अध्ययन किया जाता है। बस सजीव जो हो गए वो ऑर्गेनिज्म हो गए, क्या हो गए। अब हम बात करते हैं पॉपुलेशन की। किसकी बात करते हैं? पॉपुलेशन। देखो पॉपुलेशन के अंदर क्या होता है, पॉपुलेशन के, तो पॉपुलेशन के अंदर आप बात कर रहे हो, हम किसकी बात कर रहे हैं? पॉपुलेशन। हिंदी में क्या कहोगे आप इसको? समष्टियां, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे पॉपुलेशन के अंदर, क्या बोलोगे? ग्रुप ऑफ स्पीसीज। क्या बोलोगे? ग्रुप ऑफ सेम स्पीसीज। यानी डॉग है वो डॉग के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, डॉग का किसके साथ इंटरेक्शन चल रहा है? डॉग के साथ, ठीक है। तो group of same species population के अंदर आएंगे। सेम स्पीसीज यानी यानी कुत्तों की प्रजाति, बिल्लियों की प्रजाति, बकरी की प्रजाति, गधे की प्रजाति, एलिफेंट की प्रजाति, ये किसके अंदर आएगी? एक पॉपुलेशन के अंदर, ठीक है। अब पॉपुलेशन के आगे अगर हम बात करें तो पॉपुलेशन के लिए एक पर्टिकुलर एरिया होता है। क्या होता है? पर्टिकुलर एरिया। पर्टिकुलर एरिया के अंदर आप पॉपुलेशन को डिफाइन कर सकते हो। जैसे आप बोलोगे कि कुत्ते तो बहुत हैं, कुत्ते तो बहुत हैं, डॉग तो बहुत हैं, लेकिन आप किसी स्पेशल जगह के नाम बता रहे हो। जैसे आप बता रहे हो कहाँ का, जैसे जयपुर के कुत्ते, तो पर्टिकुलर एरिया, पर्टिकुलर एरिया जयपुर और स्पीसीज डॉग, स्पीसीज क्या आ गई? डॉग। क्लियर? तो पर्टिकुलर एरिया से आप इसको डिफाइन करोगे। क्लियर? समझ में आ गई? तो पर्टिकुलर एरिया यहां पे रहेगा, प्लस यहां पर कम्युनि, यहां पर प्रतिस्पर्धा रहेगी। क्या रहेगी? प्रतिस्पर्धा। प्रतिस्पर्धा रहेगी यहां पर, प्रतिस्पर्धा यानी सेम स्पीसीज की जब आप बात करते हो तो आपस में लड़ाई रहेगी, फाइट रहेगी। किन किन चीजों के लिए फाइट रह सकती है भाई? अगर हम बात करें तो किन किन चीजों के लिए फाइट रह सकती है? मैं यहां पर आपको तीन चीजें बता रहा हूं फाइट के लिए। कौन कौन सी? उनके आवास के लिए, उनके भोजन के लिए और जनन के लिए। इन तीन चीजों के लिए आपस में फाइट रहेगी। तो अब आप बात समझे। अब मैं बोलता हूं बताइए समष्टियां क्या है, तो आप क्या लिखोगे? आप अपने कॉपी में क्या लिखोगे कि समष्टियां जो है वो क्या है? समष्टियां जातियों, समान जातियों के समूह को हम समष्टियां कहेंगे। इसमें समान जातियां आपस में एक दूसरे के साथ अन्योन्य क्रियाएं करती हैं तथा इनके अंदर प्रतिस्पर्धा चलती है और ये एक निश्चित क्षेत्र में ही परिभाषित की जाती है। इनके अंदर प्रतिस्पर्धा चलती है, जैसे भोजन के लिए, जैसे आवास के लिए, जैसे जनन के लिए। ये बात हो गई आपकी पॉपुलेशन। क्लियर? समझ में आ गई बात? ठीक। अब बात करते हैं कम्युनिटी की। किसकी बात कर रहे हैं? समुदाय की। तो डॉग का कैट के साथ इंटरेक्शन।
कैट का क्रो के साथ इंटरेक्शन, आपस में इंटरेक्शन हो रहा है, इंटरेक्शन यानी डॉग का कैट के साथ इंटरेक्शन, इंटरेक्शन यानी अन्योन्य क्रिया कौन सी हो रही है? कुत्ता बिल्ली को मारने के लिए भागता ही भागता है। क्रो लिखा मैंने, जरूरी नहीं है ना क्रो जो है उसके लिए मारने के लिए भागे वो, ठीक है। तो यहां पर इन सब जीवों का आपस में इंटरेक्शन चल रहा है। क्या चल रहा है? तो आप इसके लिए आप क्या डिफाइन करोगे, क्या डिफाइन करोगे? आप बोलोगे group of population is called community. Group of population, आप समान की जरूरत, आप सिर्फ इतना बोल दो, समान की बात ही नहीं है, आप बोल दो विभिन्न प्रकार की पॉपुलेशन समष्टियों का समूह समुदाय कहलाएगा। क्या? विभिन्न प्रकार। अच्छा, ये चीज नोट करते रहें आप, ये आपको एनसीईआरटी में डेफिनेशन टाइप पे नहीं मिलेंगी, डेफिनेशन के तौर पे नहीं मिलेंगी, मैं यही बोल रहा हूं, उन्हीं को नोट कर लें आप। आप क्या लिखोगे इसके अंदर? विभिन्न प्रकार की समष्टियों का समूह क्या कहलाएगा? समुदाय। इसमें समुदाय के अंदर जो विभिन्न प्रकार के जीव हैं आपस में एक दूसरे के साथ अन्योन्य क्रियाएं करते हैं। आपस में क्या करते हैं? एक दूसरे के साथ अन्योन्य क्रिया करते हैं। अच्छा, ये क्या इनमें प्रतिस्पर्धा चलती है? क्या इनमें प्रतिस्पर्धा चलती है? हाँ, क्या इनमें प्रतिस्पर्धा चलती है? बिल्कुल चलती है। इनमें सिर्फ प्रतिस्पर्धा चलेगी भोजन और आवास के लिए, जनन के लिए नहीं चलेगी। तो इनमें प्रतिस्पर्धा किस किस के लिए है? भोजन के लिए और आवास के लिए। किस किस के लिए चलेगी? ये बात भी आप नोट करें कि इनमें जो प्रतिस्पर्धा चलती है वो सिर्फ भोजन और आवास के लिए चलती है। पहला लेवल समझ में आ गया, पॉपुलेशन समझ में आ गई, कम्युनिटी समझ में आ गई। इकोसिस्टम की अगर हम बात करें तो जो भी कम्युनिटी है, जो भी कम्युनिटी है उसका इंटरेक्शन जब एबायोटिक फैक्टर के साथ होने लग जाए, जो भी कम्युनिटी है उसका इंटरेक्शन एबायोटिक फैक्टर के साथ होने लग जाए तो आप उसको इकोसिस्टम कह देते हैं। नहीं समझ में आई बात? इकोसिस्टम देखो, जो भी कम्युनिटी है, ठीक है, कोई भी कम्युनिटी, उसका इंटरेक्शन किसके साथ हो रहा है? एबायोटिक फैक्टर के साथ। किसके साथ?
एबायोटिक फैक्टर के साथ, यानी अजैविक कारकों के साथ। यानी जब समुदाय अजैविक कारकों के साथ क्रिया करने लग जाए तो हम उसको इकोसिस्टम कह देंगे। क्या कह देंगे? ठीक है, इकोसिस्टम किसे कहेंगे? जब अजैविक कारक, जैसे ताप के साथ, मृदा के साथ, इनके साथ जो क्रिया हो रही है तो हम इसको इकोसिस्टम कहेंगे। क्या कहेंगे? इकोसिस्टम। ठीक है, आ गई बात समझ में? ठीक है, अन्योन्य क्रिया हो ही रही है ना। जैसे आपकी किसी भी इकोसिस्टम की बात करो, जैसे मैं करता हूँ जल इकोसिस्टम की, तो जल में मछली रहती है तो वो इंटरेक्ट किसके साथ करेगी? जल के साथ। हो गया उसका इकोसिस्टम। हम बाहर सन के साथ, ताप के साथ, सबके साथ कर रहे हैं इंटरेक्ट, उनके बिना हम जीवित नहीं रह सकते। ठीक है, क्लियर। जैसे एबायोटिक फैक्टर के साथ क्रिया होना। ठीक है, अब बात आती है बायोम की। देखो ये एक अलग तरीके से आप इसको समझोगे, बायोम क्या है। देखो बायोम की अगर हम बात करें तो बायोम को आप अच्छे से समझोगे। बायोम का मतलब होता है जियो। क्या क्या मतलब होता है? पहली बात तो आप इसके लिए लिखोगे एक बहुत बड़ा जियोग्राफिकल एरिया, एक बहुत बड़ा भौगोलिक स्तर बायोम कहलाता है। आप नोट करें अपनी कॉपी में, एक बहुत बड़ा, एक विस्तृत भौगोलिक क्षेत्र बायोम कहलाता है जिसमें विभिन्न प्रकार के इकोसिस्टम चालू रहते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार के पारितंत्र निरंतर चलते रहते हैं। आप उसको क्या कहोगे? बायोम। क्या कहोगे? बायोम। ठीक है, तो ए लार्ज जियोग्राफिकल एरिया वहां जहां पर विभिन्न प्रकार के इकोसिस्टम चलेंगे, विभिन्न प्रकार के इकोसिस्टम चलेंगे। ठीक है, जैसे आप बोलोगे सर उदाहरण बताइए, जैसे रेगिस्तान, टुंड्रा क्षेत्र, शीतोष्ण क्षेत्र, उष्णकटिबंधीय इलाका, ये आपके एग्जाम्पल आ गए। जैसे रेगिस्तान, रेगिस्तान की अगर आप बात करो तो ये रेगिस्तान अपने आप में एक इकोसिस्टम है, एक इकोसिस्टम है ना, वहां के जीव इसके लिए यहाँ जीवित रहने के लिए आदी है। शीतोष्ण बात करो आप तो ये अपने आप में एक इकोसिस्टम है। घास के मैदान की बात करो तो वो अपने आप में एक इकोसिस्टम है। पहाड़ों की बात करो तो वो अपने आप में एक इकोसिस्टम है। ठीक है, उष्णकटिबंधीय इलाकों की बात करो तो वो अपने आप में एक इकोसिस्टम है।
अलग अलग जगह
तो ये सारे इकोसिस्टम कहाँ रह रहे हैं? कहाँ रह रहे हैं? इस बायोम पे रह रहे हैं। यानी बायोम पर रह रहे हैं तो बायोम कहाँ है? पृथ्वी बायोम है। बायोम कौन किया हुई है? अब पृथ्वी हुई बायोम तो, जहां पर विभिन्न प्रकार के इकोसिस्टम चालू है।
जल तंत्र का इकोसिस्टम भी पृथ्वी पर ही काउंट होगा। महासागर है तो कहां पर है? पृथ्वी पर ही तो है महासागर, कहां पर है? पृथ्वी पर ही है। तो विभिन्न प्रकार के इकोसिस्टम जहां पर निरंतर चलेंगे और एक बहुत बड़ा विशाल एरिया, उसको आप क्या कहते हो? बायोम। ठीक है। अब बायोम को आप करेक्टरिस्टिक्स करोगे, आप उसको, आप उसकी विशेषता बताओगे कि बायोम की विशेषताएं क्या है। तो बायोम की आप मेजर दो विशेषताएं बता सकते हो। एक तो वहां पर, एक तो वहां पर पर्टिकुलर टेम्परेचर रहता है। पर्टिकुलर मतलब वहां का एक निश्चित तापमान, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर रहता है। दूसरी बात, हाँ, और दूसरी बात वहां पर रेनफॉल पर्टिकुलर यानी एक विशेष रेनफॉल रहेगा। रेनफॉल यानी वर्षा कैसी हो रही है, कम हो रही है, ज्यादा हो रही है। ठीक है, जैसे मैं आपको एक उदाहरण दूं, जैसे मान लो डेजर्ट है और ट्रॉपिकल एरिया है, उष्णकटिबंधीय है, ठीक है, यानी रेगिस्तान है और उष्णकटिबंधीय इलाका है। तो अगर आप यहां पर देखो तो यहां पर रेनफॉल की अगर हम बात करें, रेनफॉल की बात करें तो यहां पर डाउन रहता है रेनफॉल,
हाँ यहाँ पे
लेकिन यहां पर टेम्परेचर आपका बढ़ा हुआ मिलेगा। टेम्परेचर आपका क्या मिलेगा? बढ़ा हुआ मिलेगा। यहां पर आप रेनफॉल की बात करो तो इसकी कंपैरिजन तो बढ़ा हुआ मिलेगा आपको। और आपको पता है उष्णकटिबंधीय इलाके जो है इक्वेटर के पास होते हैं, भूमध्य रेखा के पास, तो ताप भी उनका बढ़ा हुआ मिलेगा। ये ताप भी उनका बढ़ा हुआ है, यानी टेम्परेचर भी उनका बढ़ा हुआ है, रेनफॉल भी। अब मेरे को ये बताओ, जिन इलाकों के अंदर रेनफॉल भी बढ़ा हुआ है और टेम्परेचर भी बढ़ा हुआ है, टेम्परेचर किसकी वजह से बढ़ा है? सनलाइट की वजह से। किसकी वजह से बढ़ा है? तो वहां पर प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी कि नहीं होगी? उत्पादकता, पादप ज्यादा ग्रो करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे ना। तो डाइवर्सिटी ज्यादा कहाँ की रहेगी? उष्णकटिबंधीय इलाकों की अपने आप ही हो गई और यहाँ की डाइवर्सिटी कम हो गई। तो इस प्रकार से आप इनको करेक्टरिस्टिक्स करके पढ़ सकते हो। क्लियर? तो आपसे कोई पूछ ले कि बायोम के दो करेक्टर बताइए, एनसीईआरटी की बुक में है कि इनके करेक्टर किस प्रकार से है, तो मैंने इनको डिटेल करके बता दिया आपको बायोम के करेक्टर कौन से हैं। ठीक है, अब हम लास्ट की बात करते हैं बायोस्फीयर। किसकी बात करते हैं? बायोस्फीयर। बायोस्फीयर की बात है कि पृथ्वी का वह भाग जहां पर जीवन संभव है वो बायोस्फीयर है, जैवमंडल। कई मंडल है ना, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ओजोन मंडल, लेकिन हम रहते कौन से में है? जैवमंडल में। जैवमंडल में रहते हैं हम, उसके बाद में अलग अलग पढ़ते हैं। तो जैवमंडल में जीवन संभव है, इसलिए बायोस्फीयर हम किसे कहेंगे? पृथ्वी का वह भाग जहां पर जीवन संभव है। क्लियर? इतनी बात समझ में आई? ठीक, आगे बात करें।
क्लियर? आगे देखते हैं भाई, यहां पर हम एबायोटिक फैक्टरों की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? एबायोटिक फैक्टर की बात कर रहे हैं। और एबायोटिक फैक्टर में आप किसको ले रहे हो पहले? तापमान, टेम्परेचर। किसकी बात करेंगे हम? टेम्परेचर की बात करेंगे अजैविक कारकों में। अब आप अजैविक कारकों को डिटेल से पढ़ोगे तो यहां पर हम पहले किसकी बात कर रहे हैं? टेम्परेचर की। किसकी बात कर रहे हैं? ठीक है, तो टेम्परेचर की जब भी बात आती है, टेम्परेचर की जब भी बात आती है तो क्वेश्चन ये है आपके लिए मेरा कि टेम्परेचर हमें कैसे प्रभावित करता है, टेम्परेचर से हमें क्या लेना देना, टेम्परेचर से हमें क्या लेना देना, क्यों बना सकते हैं वो, ऐसा क्या है उनके अंदर कि वो टेम्परेचर से अपना ताप, वो भोजन बना रहे हैं। लाइट की बात दूसरी हो गई, प्रकाश अलग चीज है, टेम्परेचर अलग चीज है, दोनों। आप प्रकाश को और टेम्परेचर को आपस में मिलाना मत, पहली बात। कभी आप प्रकाश और टेम्परेचर को आपस में मिलाओ, क्योंकि आप बोलोगे सर प्रकाश गिर रहा है तो टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर तो जीरो में भी होता है, तो सनलाइट होने से जीरो टेम्परेचर तो नहीं आएगा, लगातार धूप पड़ रही है वहां जीरो टेम्परेचर तो नहीं आएगा। तो प्रकाश को आप टेम्परेचर में मत ले जाना। फिर टेम्परेचर हमारे लिए क्या रिक्वायर है, किसी से प्रकाश की बात पूछे तो डायरेक्ट बता सकता है कि सर प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, फोटोसिंथेसिस होगा, फोटोसिंथेसिस होगा तो हमें ऑक्सीजन बढ़िया मिलेगी, बढ़िया मिलेगी तो हाँ। देखो मैं समझाऊं, आप बात को ठीक ठीक वहां जा रहे हो लेकिन वहां बात पूरी तरह पहुंच नहीं पा रहे हो, बात को पकड़ने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो टेम्परेचर सुनना, एक ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है जिसके ऊपर जीवों के अंदर एंजाइमेटिक प्रक्रियाएं चलती। जो एंजाइमेटिक प्रक्रिया है वो एक ऑप्टिमम टेम्परेचर यानी एक नियत ताप पर चलती है किसी भी जीव की एंजाइमेटिक प्रक्रिया। और एंजाइमेटिक प्रक्रिया चलेगी तभी हमारे अंदर उपापचय क्रियाएं होंगी और तभी हम भोजन वगैरह बना पाएंगे या उसको पचा पाएंगे या एक्सक्रिएशन कर पाएंगे, उत्सर्जन कर पाएंगे। तो एंजाइमेटिक प्रक्रियाओं को सही से चलाने के लिए एक ऑप्टिमम टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। इसलिए temperature is the essential part of living organism. Temperature is the essential part of living organism, यानी जीवों का एक, ठीक है। आज के लिए इतना ही, बाकी का नेक्स्ट क्लास में। Thank you.